लेखक परिचय नाम राजा लक्षमन सीं जन्मस्तान आगरा जन्मतिती थी इनिस सो चब्वीज हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, फार्सी, बंगला और अरबी भाशाओं के ग्याता अभी ज्यान शाकुंतल, मेगदूद, रघुवंश के हिंदी अनुवाद के लिए पुरस्कार मिला था अरे सीं, तु अपना मुग खोल, मैं तेरे दाद गिनूंगा ए हठीले बालक, तु वन के इन पशों को क्यों सताता है, हम तो इन पशों को बाल बच्चों के समन रखती है, तेरा साहस बढ़ता ही जाता है, तेरा नाम रिशियों ने सर्वदमन रखा है, सो ठीक ही है अहा, क्या कारण है, कि मेरा स्निय इस बालक की ओर उबड़ा साहता है जो तु इस पच्चे को छोड़ न देगा, तो सीहनी तुझ पर दोड़ेगी ठीक है, सीहनी का मुझे ऐसा ही डर है यह बालक अवश्य किसी तेजस्वी वीर का पुत्र है, इसका मुख अगनी के समान दबक रहा है हे प्यारे बालक, सीहनी के बच्चे को छोड़ दे, मैं तुझे खिलो न दूँगी पहले खिलो न दे दो, लाओ, काँ है हाँ, इसके हाथ में चक्रवर्थियों के लक्षन है पंगलियों पर कैसा आद्बुझ जाल है और हथेली की शोभा प्रातह कमल को भी लज्जित कर रही है हे सखी सुवरता, यह बातों से न मानेगा जा, मेरी कुटिया में रुशी कुमार के खेलने के लिए मिट्टे का मोर रखा है, उसे लेया मैं अभी लिया आती हूँ तब तब मैं इसी सींग के बच्चे के साथ खेलूंगा इस सुन्दर बालक से खेलने को मेरा मन कैसा लल चाता है धन्य है वे मनुष्य, जो अपने पुत्रों को गोध में लेकर उनकी अंग की धूली से अपनी गोध मैली करते हैं और पुत्रों के मुख अकारण हसी से खुल कर उज्वल दांतों की शोभा दिखाते और तुतले वचन बोलते हैं क्यों रे ढीट, तु मेरी बात कान नहीं धरता कोई रुशी कुमार यहां है हे महात्मा, तुम ही आओ और कृपा करके इस बली बालक के हाथ से सीए के बच्चे को छुडाओ अच्छा, हे रुशी कुमार तुमने तपोवन के विरुद्ध यह आच्छनर क्यों सिखा है जिससे तुमारे कुल की लाज जाती है यह तो कोई अच्छी बात नहीं हे बड़ भागी, यह रुशी कुमार नहीं है सत्य है उसके काम ही ऐसे साहस के है यह रुशी कुमार नहीं जान पड़ता परन्तु मैंने तपोवन में वास देख इसे रुशी पुत्र जाना था आहा, जब इसका हाथ छुने से मुझे इतना सुख हुआ है तो जिस बड़ भागी का यह बेटा है उसे कितना हर्श होता होगा बड़े अचमबे की बात है तुम्हें क्यों अचमबा हुआ इसलिए हुआ कि इस बालक की और तुम्हारी सूरत बहुत मिलती है और तुम्हें जाने बिना भी इसने तुम्हारी बात मान ली हे तपस्विनी जो यह रुशिकुमार नहीं है तो किस वन्ष का है यह पुरू वन्षी है इसलिए इसकी सूरत मुझ से मिलती है पुरू वन्षियों में यह रीती तो निश्चित है कि यूवा आवस्था में वे महलों में रहकर प्रित्वी की रक्षा और पालन करते हैं मनुश्य का पुत्र भला किस प्रकार होगा हे परदेशी तेरा यह संदेह तब मिठ जाएगा जब तु जान लेगा कि इस पालक की मा में का नामक एक अपसरा की बेटी है उसी के प्रताप से इसका जन्म देव पितर के इस तपोवन में हुआ यह तो बड़े आनन की बात सुनाई इससे कुछ और आशा भड़ी इसकी माता किस राजर्शी की पत्नी है जिस राजा ने अपनी विवाहिता स्त्री को बिना अपराद छोड़ दिया है उसका नाम मैं ना लूँगी यह कता तो मुझ पर लगती है भला अब इस बालक की मां का नाम पूछो यह शकुंतलावन्य देख कहां है शकुंतला मेरी माता यहां तेरी माता नहीं है तुम इस नाम से दोखा खा गए सर्वदमन मैंने तो कहा था मिट्टी के मोर को देख इसकी मां मेरी ही प्यारी शकुंतला है या इस नाम की कोई दूसरी स्त्री है यह वरतांत मुझे ऐसे व्याखुल करता है जैसे मृर्ग तृष्णा प्यासे हिरन को व्याखुल करती है मुझे यह मौर बहुत अच्छा लगता है ओ, बालक की बाँ से रक्षा बंदन कहां गया? घबराओ मत, जब यह नहार से खेल रहा था, तब इसके हाथ से गिर गया था सो वह पड़ा, मैं उठा कर तुम्हें दिये देता हूँ अरे-अरे, मत उठाओ, इसे मत चुना ओ, इसने तो उठा ही लिया यह अलो, परन्तु, यह कहो कि तुमने मुझे इसको उठाने से रोका क्यों था? इस रक्षा बंदन का नाम अपराजित है जिस समय इस बालक का नाम करण हुआ था, तब महात्मा मरीची के पुत्र कश्यप ने यह धागा दिया था इसका गुण है, कि कभी यह धर्ती पर गिर पड़े, तो इस बालक के माता पिता को छोड़ कर, इसे कोई दूसरा ना उठा सके और जो कोई उठा ले, तो क्या हो? तो यहाँ तुरंट साब गन कर उसे डसता है तुमने कभी ऐसा होते देखा है? तो अब मेरा मनुरत पुरा हुआ, मैं क्योना आनल मनाओ